अस्सलाम and good morning to all of you. तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Tiara Academy में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये video N T A U G C NET J R F, U P T G T P G T, E M R S T G T P G T, R P S C assistant professor, M P assistant professor और R P S C first grade second grade, इन सभी दीगर एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो हम लोग पढ़ रहे हैं प्रेमचंद के अफसानवी मजमुआ वारदात से रिलेटेड। तो इसे पहले से पहले पढ़ने से पहले हम लोग प्रेमचंद के बारे में जानेंगे। तो प्रेमचंद का जो असल नाम है वो है धनपत राय, जो इनके वालिद ने रखा है, और इनके चचा ने इनका नाम नवाब राय रखा है, और कलमी नाम जो इनका है वो है प्रेमचंद, जिसे दया नारायण निगम ने दिया था। और पैदाइश इनकी हुई है इकतीस जुलाई 1880 ईस्वी बनारस के लम्ही गांव में, और वफ़ात जो इनकी हुई है वो 8 अक्टूबर 1936 ईस्वी में बनारस में हुई है। और इनके वालिद का नाम है मुंशी अजायब लाल, ये डाकखाने में क्लर्क हैं, और माँ का नाम है आनंदी देवी। तो ये जो वारदात अफसानवी मजमुआ है इसमें कुल तेरह अफसाने शामिल हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ये जो वारदात है ये किस सन में लिख के कंप्लीट हुआ और कब ये किताबी शक्ल में शाये हुआ है। तो उन्नीस सौ सैंतीस में ये मुकम्मल हुआ लिखकर, और ये इनका आखिरी अफसानवी मजमुआ है। और इसके बाद ये अठारह उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में पहली बार किताबी शक्ल में शाये हुआ है। तो इसमें कुल तेरह अफसाने हैं, जिसमें से शिकवा शिकायत, मासूम बच्चा, बदनसीब माँ, नई बीवी, गिल्ली डंडा, स्वांग, इंसाफ की पुलिस, शांति, मालकन, नई बीवी और रोशनी, गम निदारी बुज़ बखुज़, मुफ्त करम दास्तन और लास्ट है कातिल की माँ। तो सबसे पहला अगर पूछा जाए कि वारदात में सबसे पहला अफसाना कौन सा है शामिल, तो वो है शिकवा शिकायत। और लास्ट अगर पूछे कि कौन सा है तो वो है कातिल की माँ। तो सीक्वेंस एक बार फिर से देख लेते हैं वारदात में। पहला है शिकवा शिकायत, दूसरा है मासूम बच्चा, तीसरा है बदनसीब माँ और चौथा है शांति, उसके बाद है रोशनी, मालकन, नई बीवी, गिल्ली डंडा, स्वांग, इंसाफ की पुलिस, गम निदारी, बुज़ बखुज़, मुफ्त करम दाश्तन और कातिल की माँ। तो अभी तो हम लोगों ने गम निदारी बुज़ बखुज़ तक पढ़ा है, तो आज हम लोग पढ़ेंगे मुफ्त करम दाश्तन के बारे में। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं कि मुफ्त करम दाश्तन में किस चीज़ के बारे में लिखा गया है।
तो मुफ्त करम दाश्तन के बारे में हम लोग देख रहे हैं कि इन दिनों हुस्न इत्तेफाक से हाकिम ज़िला एक साहब ज़ौक़ बुज़ुर्ग थे, जिन्होंने तारीख़ और कदीम सिक्का जात में अच्छी तफ्तीश की है। खुदा जाने कैसे दफ्तरी कामों से उन्हें इन मशागिल के लिए फ़ुर्सत मिल जाती है। मैंने इनके कारनामे पढ़ते थे, पढ़े थे और इनका गायबाना मद्दाह था, लेकिन इनकी अफसरी मज़ीद ताल्लुकात में माने थी। मुझे यह तकल्लुफ़ था कि अगर मेरी जानिब से पेशकदमी हुई तो आम तजुर्बे के मुताबिक वो मेरे हुक्काम जोई पर महमूल की जाएगी और मैं किसी हालत में भी ये इल्ज़ाम अपने सर नहीं लेना चाहता था। मैं तो हुक्काम को दावतों और आम तकरीबों में भी मदऊ करने का मुखालिफ हूँ और जब कभी सुनता हूँ किसी अफसर को किसी रफ़ा आम के जलसे का सदर बनाया गया या कोई स्कूल या शिफाखाना या बदहवा आश्रम किसी गवर्नर के नाम से मंसूब हुआ तो बरादरान वतन के ग़ुलामाना ज़हनियत पर घंटों अफसोस करता हूँ। मगर जब एक दिन हाकिम हाकिम ज़िला ने ख़ुद मेरे नाम एक रुक़ा भेजा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, क्या आप मेरे बंगले पर तशरीफ़ लाने की तकलीफ़ गवारा फ़रमाएँगे? तो मैं बड़े शसो पेच में पड़ गया, क्या जवाब दूँ? मैं अपने दो एक दोस्तों से मशवरा लिया। उन्होंने कहा, साफ़ कह दीजिए मुझे फ़ुर्सत नहीं है। वो हाकिम ज़िला होंगे तो अपने घर के होंगे। कोई सरकारी या ज़ाब्ते का काम होता तो आपका जाना मुनासिब था, लेकिन ज़ाती मामलात के लिए आपका जाना आपकी शान के ख़िलाफ़ है। आखिर वो ख़ुद आपके मकान पर क्यों नहीं आए? उससे क्या उनकी शान में बट्टा लगा जाता था? इसलिए तो ख़ुद नहीं आए और आपको बुलाया कि वो हाकिम ज़िला हैं। इन अहमक हिंदुस्तानियों को भी ये समझ आएगी कि दफ़्तर के बाहर वो भी वैसे ही इंसान हैं जैसे हम या आप हैं। शायद ये लोग अपनी बीवी से भी अफसरी जताते होंगे, उन्हें अपना ओहदा कभी नहीं भूलता। एक साहब ने जो लतीफ़ों के खरांची हैं, हिंदुस्तानी अफसरों के कई पुरमज़ाक तज़किरे सुनाए। एक अफसर साहब ससुराल गए, शायद बीवी को रुखसत कराना था, जैसा आम रिवाज है। खुसर साहब ने इस मौके पर रुखसत करने से इनकार किया। कहा, बेटा अभी इतने दिनों के बाद आई है, तीन महीने भी नहीं हुए, भला और नहीं तो छः महीने तो रहने दो। इधर बीवी ने भी नायन के ज़रिए पैगाम कहला भेजा, अभी मैं जाना नहीं चाहती, आखिर माँ बाप ने मुझे भी तो मोहब्बत है, माँ बाप से मुझे भी तो मोहब्बत है, कुछ तुम्हारे हाथ बिक थोड़ी ही गई हूँ। मियाँ दामाद डिप्टी कलेक्टर थे, जामे से बाहर हो गए, खुसर पर समन तारी कर दिया। बेचारा बूढ़ा आदमी दूसरे दिन साहबजादी को लेकर दामाद की खिदमत में हाजिर हुआ, तब जाके उसकी जान बची। ये लोग ऐसे खरदिमाग होते हैं और फिर तुम्हें हाकिम ज़िला से लेना क्या है?
अगर तुम कोई बागियाना या इश्तिआल अंगेज़ किस्सा या मज़मून लिखोगे तो फ़ौरन गिरफ़्तार हो जाओगे, मुतलक़ रियायत ना की जाएगी। अपने लड़के के लिए कानून गोई, नायब तहसीलदारी की फ़िक्र तुम्हें है नहीं, फिर ख्वाह मख्वाह क्यों डरोगे, क्यों दौड़े जाओगे? लेकिन मैंने दोस्तों की सलाह पर कारे पैरा होना तहज़ीब के ख़िलाफ़ समझा। एक शरीफ आदमी कदर अफ़ज़ाई करता है तो उससे महज़ इस बिना पर बेएतनाई करना कि वो हाकिम ज़िला है, तंग ज़र्फ़ी है। बेशक हाकिम ज़िला साहब मेरे गरीब खाने पर आते तो उसकी शान कम ना होती, वज़ादार आदमी बेतकल्लुफ़ चला आता, लेकिन भाई ज़िला की अफसरी बड़ी चीज़ है और किस्सा निगारी की हस्ती ही क्या है। इंग्लैंड या अमेरिका में अफसाना निगारों की मेज़ पर मदऊ होने में वज़ीर आज़म भी अपना एज़ाज़ समझते होंगे, लेकिन ये हिंदुस्तान है जहाँ हर एक रईस के दरबार में शायरों का एक अम्बूह किस्सा ख्वानी के लिए जमा रहता है और अब भी ताजपोशी के मौका पर हमारे अहले कलम बिन बुलाए रईसों के खिदमत में हाज़िर होते हैं, कसीदा पेश करते हैं, इनाम पाते हैं। तो तुम ऐसे कहाँ के हो कि हाकिम ज़िला तुम्हारे घर पर चले चला आए। वो अफसर है, तुम मज़मून निगार हो। बस जब तुम में इस कदर लड़कपन और तंग मिजाजी है तो फिर वो तो ज़िला का बादशाह है। अगर उसे गुरूर भी हो तो जायज़ है, कमज़ोरी कहो, जहालत कहो, खिर दिमागी कहो, लेकिन फिर भी जायज़ है। और खुदा का शुक्र करो कि अफसर साहब तुम्हारे घर नहीं आए, वरना उनकी खातिर मदारात का सामान तुम्हारे यहाँ कहाँ था। गत की एक कुर्सी भी तो नहीं है। तीन पैसे की चौबीस बीड़ियाँ पीकर दिल खुश कर लेते हो। है तौफीक रुपए की दो सिगार पीने की, दो सिगार पीने की। कहाँ वो सिगार मिलता है, उसका क्या नाम है, उसकी खबर है तुम्हें? अपनी तकदीर को सराहो कि वो खुद नहीं आए, तुम्हें बुला लिया। चार पाँच रुपए बिगड़ ही जाते और शर्मिंदगी भी होती। खुदा न खास्ता अगर तुम्हारी शामत आमाल से कहीं उनकी अहलिया भी हमराह होती तो क़यामत ही आ जाती। उनकी मेहमान नवाज़ी तुम या तुम्हारी धर्मपत्नी जी कर सकती थी। वो तुम्हारे घर में यकीनन जाती और तुम्हारे लिए मौत का सामना होता। तुम अपने घर में फटे पुराने कपड़े पहनकर अपनी बेनवाई में मगन रहकर ज़िंदगी बसर कर सकते हो, लेकिन कोई भी खुददार शख्स ये गवारा नहीं कर सकता कि उसकी खस्ता हाली दूसरों के लिए माए तफरीह हो। इन लेडी साहिबा के सामने तुम्हारी तो ज़ुबान बंद हो जाती और यही जी चाहता कि ज़मीन फट जाती और तुम तुम उसमें समा जाते। चुनांचा मैंने हाकिम ज़िला की दावत कबूल की और बावजूद ये कि उसमें किसी कदर नागवार रउनत थी, लेकिन शफ़क़त और ख़ुलूस ने उसे ज़ाहिर ना होने दिया। कम से कम उन्होंने मुझे शिकायत का मौका ना दिया। अफसराना फ़ितरत को तब्दील करना उनके इम्कान से बाहर था। मैंने सोचा ये ज़ाती मामला है। उन्होंने मुझे बुलाया, मैं चला गया। कुछ अदबी गपशप की और वापस आया। किसी से उनका ज़िक्र करने की ज़रूरत ही क्या थी। मैंने इस वाक़या का को ज़रा अहमियत ना दी। गोया बाज़ार सब्ज़ी ख़रीदने गया था, लेकिन मुखबरों ने न जाने कैसे उसकी खबर लगाई लगा ली। ख़ास ख़ास हलकों में ये चर्चे होने लगे कि अफसर ज़िला से मेरे बहुत दोस्ताना ताल्लुकात हैं और वो मेरी बड़ी इज़्ज़त करते हैं। मुबालगे ने मेरी वक़अत में और भी इज़ाफ़ा कर दिया। यहाँ तक मशहूर हुआ कि वो मुझसे सलाह लिए बगैर कोई तजवीज़ या रिपोर्ट नहीं लिखते। कोई ज़ी होश आदमी इस किस्म की शोहरत से फ़ायदा उठा सकता था। अहले गर्ज़ बावले होते हैं, तिनके का सहारा ढूंढते फिरते हैं। उन्हें इसका यकीन दिलाना कुछ भी मुश्किल नहीं था कि मेरे ज़रिए उनकी मतलब बरारी हो सकती है, लेकिन मैं ऐसी हरकतों को ज़लील समझता हूँ। सदहा असहाब अपनी अपनी दास्तानें लेकर मेरे पास आए। किसी के साथ पुलिस ने बे बेजा ज़्यादती की थी, कोई इनकम टैक्स वालों की सख्ती से नाला था, किसी को यह शिकायत थी कि दफ्तर में उसके हक तलफ़ी हो रही है और उसके बाद के आदमियों को तरक्कियाँ मिल रही हैं। उनका नंबर जब आता है कोई लिहाज नहीं किया जाता। अलहदा इस किस्म की कोई दास्तान रोज़ ही मुझ तक पहुँचने लगी, लेकिन मेरे पास इन सब के लिए एक ही जवाब था, मुझसे कोई मतलब नहीं। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठा था कि मेरे बचपन के एक हम जमात दोस्त वारद हुए। हम दोनों एक ही मकतब में पढ़ने जाया करते थे। कोई पैंतालीस साल की पुरानी बात है। मेरी उम्र आठ नौ साल से ज़्यादा ना थी। वो भी करीब करीब इस उम्र के, मगर मुझसे कहीं तवाना और फरबा थे। मैं ज़हीन था, वो हद दर्जा के गनी थे। और मौलवी साहब उनसे आजिज़ थे और उन्हें सबक पढ़ाने की ज़िम्मेदारी मुझ पर डाल दी थी। मैं उसे अपने लिए बाइस फ़ख्र समझता था और मौलवी साहब की कैंची जहाँ लाचार थी वहाँ मेरी हमदर्दी कामयाब हो गई। बलदेव चल निकला और बलदेव चल निकला और खालिक और खालिक बारी तक आ पहुँचा, मगर इसी दरमियान में मौलवी साहब की वफ़ात ने इस मकतब का ख़ात्मा कर दिया और तलबा भी मुंतशिर हो गए। तब से बलदेव को मैंने सिर्फ दो तीन बार रात में देखा। मैं अब भी वही मुनहफी मुनहनी हूँ और वो अब भी देव कामत। राम राम हुई, एक दूसरे की खैर आफ़ियत पूछी और अपनी अपनी राह चले। मैंने उससे हाथ मिलाते हुए कहा, आओ भाई बलदेव, मज़े में हो ना?
कैसे याद किया? क्या करते हो आजकल? बलदेव ने दर्दनाक अंदाज से कहा, ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहे हैं और क्या। तुमसे मिलने का बहुत दिनों से इश्तियाक था। याद करो वो मकतब वाली बात, जब तुम मुझे पढ़ाया करते थे। तुम्हारी बदौलत चार हर्फ पढ़ लिया और अपनी ज़मींदारी का काम संभाल लेता हूँ, नहीं मूर्ख बना रहता। तुम मेरे गिरोहों गिरोह भाई, गुरु हो भाई, तुम मेरे गुरु हो भाई, सच कहता हूँ। मुझ जैसे गधे को पढ़ाना तुम्हारे ही काम था। ना जाने क्या बात थी कि मौलवी साहब से सबक पढ़कर अपनी जगह पर आया नहीं कि बिल्कुल साफ कुछ सूझता ही नहीं था। तुम तो तब भी बड़े ज़हीन थे। ये कहकर उन्होंने मुझे पुरइज़्ज़त नज़रों ने देखा। मैंने बाचश्म तर कहा, मैं तो जब तुम्हें देखता हूँ तो यही जी में आता है कि दौड़ कर तुम्हारे गले से लिपट जाऊँ। पैंतालीस साल की मुद्दत गोया बिल्कुल गायब हो जाती है। वो मकतब आँखों के सामने फिरने लगता है और बचपन सारी दिलफरेबों के साथ ताज़ा हो जाता है। बलदेव ने भी रक़्क़त आमेज़ लहजे में जवाब दिया, मैंने तो भाई तुम्हें हमेशा अपना मुरब्बी और रहनुमा समझा है। जब तुम्हें देखता हूँ तो छाती गज़ भर की हो जाती है कि वो मेरा बचपन का दोस्त जाता है, जो वक्त पड़ने पर कभी दगा ना देगा। तुम कुछ खाते पीते क्यों नहीं? सूख सूखते सूखते क्यों जाते हो? घी ना मिलता हो तो एक दो कनिस्तर भिजवा दूँ। अब तुम बूढ़े हुए, खूब डट कर खाया करो। अब तो बदन में जो कुछ ताकत है वो खाने पीने के बदौलत है। मैं तो अब भी सेर भर दूध और पाव भर घी उड़ा जाता हूँ। इधर थोड़ा मक्खन भी खाने लगा हूँ। उम्र भर बाल बच्चों के लिए मर मिटे, कोई पूछता है तुम्हारी क्या हालत है? अगर आज कंधा डाल दूँ तो कोई एक लोटा पानी को ना पूछे। इसलिए खूब खाता हूँ और सबसे ज़्यादा काम करता हूँ। वही जो बड़ा लड़का है उस पर पुलिस ने एक झूठा मुकदमा चला दिया है। अच्छा खासा पहलवान है, किसी से दबता नहीं। दारोगा जी से एक बार कुछ कहा सुनी हो गई, तब से उसकी घात में लग लगे हुए थे। उधर गांव में एक डाका पड़ गया, दारोगा जी ने तहकीकात में उसे भी फांस लिया। एक हफ्ते से हिरासत में है। मुकदमा मोहम्मद खलील साहब डिप्टी कलेक्टर के इजलास में है और मोहम्मद खलील और दारोगा की गहरी दोस्ती है। ज़रूर सज़ा हो जाएगी। अब तुम ही बचाओ तो उसकी जान बच सकती है। तुम्हें और कोई उम्मीद नहीं है, हमें कोई और उम्मीद नहीं है। सज़ा तो होगी ही, इज़्ज़त खाक में मिल जाएगी। तुम जाकर हाकिम ज़िला से इतना कह दो कि मुकदमा झूठा है, आप खुद तहकीकात करें। बस देखो, बचपन के साथी हो, इनकार मत करना। जानता हूँ कि तुम इन मामलात में नहीं पड़ते और ना पड़ना चाहिए। अफसर ज़िला से तुम्हारी दूसरी तरह की मुलाकात है। तुम क्यों इन कज़ियों में पड़ोगे, लेकिन ये घर का मामला है, इतना समझ लो कि और बिल्कुल झूठा है। नहीं, मैं तुम्हारे पास नहीं आता। लड़के की माँ रो रो कर जान दिए डालती है। बीवी ने दाना पानी छोड़ रखा है। सात दिन से घर में चूल्हा नहीं जला। मैं दूध पी लेता हूँ, लेकिन दोनों सास बहुएँ आबोदाना पड़ी हुई हैं। अगर सज़ा हुई तो दोनों मर जाएँगी। मैंने यही कहकर सबको ढारस दी है कि जब तक हमारा बचपन का दोस्त ज़िंदा है, कोई हमारा बाल बांका नहीं कर सकता। मैं बड़ी मुश्किल में पड़ा। मेरी जानिब से जितने एतराज़ात हो सकते थे, उसका जवाब बलदेव सिंह ने पहले ही दे दिया था। अगर उनका इआदा करता हूँ तो सर हो जाएगा, गला ना छोड़ेगा। कोई जवाब ना सूझा। आखिर मुझे मजबूर कर मजबूर होकर कहना पड़ा कि मैं जाकर साहब से उनका ज़िक्र करूँगा, मगर मुझे उम्मीद नहीं कि उनका कुछ नतीजा हो। हुक्काम मातहतों के मामले में बहुत कम दखल दिया करते हैं। तुम जाकर कह दो, तकदीर में जो है वो तो होगा ही। अच्छी बात है, तो कल जाओगे? कल ही जाऊँगा। बलदेव सिंह को रुखसत करके मैंने अपना मज़मून ख़त्म किया और आराम से खाना खाकर लेटा। मैंने बलदेव सिंह को झांसा दिया था। मैं पहले से बता चुका था कि आम तौर से पुलिस का एतबार करते हैं। ये कहने की काफ़ी गुंजाइश थी कि साहब ने उस मामले में दखल देना मुनासिब ना समझा। साहब के पास जाने का मैंने ख्वाब में भी ख्याल ना किया था। मैं उस वाक़या को बिल्कुल भूल गया था कि आठवें दिन बलदेव सिंह अपने पहलवान बेटे के साथ मेरे कमरे में दाखिल हुए। बेटे ने मेरे कदमों पर सर रख दिया और एक किनारे खड़ा हो गया। बलदेव सिंह बोले, बिल्कुल बरी हो गया। भाई साहब ने दारोगा जी को बुलाकर खूब डांटा कि तुम भले आदमियों को सताते और बदनाम करते हो, अगर फिर ऐसी शरारत की तो बर्खास्त कर दिए जाओगे। दारोगा बहुत परेशान हुए। जब साहब ने उसे बुरे बरी कर दिया तो मैंने दारोगा साहब को झुककर सलाम किया। बेचारे पर घड़ों पानी पड़ गया। ये तुम्हारी सिफारिश के बरकत है बरादर, अगर तुमने मदद ना की होती तो हम तबाह हो गए थे। ये समझ लो चार आदमियों की जान बच गई है। मैं तुम्हारे पास डरते डरते आया था। लोगों ने कहा था कि उनके पास नाहक जाते हो, वो बड़ा बेमुरव्वत आदमी है, उसकी ज़ात से किसी को फ़ायदा नहीं पहुँच सकता। आदमी वो कहलाता है जिससे ज़रूरतमंदों का काम निकले। वो क्या आदमी है जो किसी की कुछ सुने ही नहीं, यही कहे मुझसे कुछ मतलब नहीं। लेकिन भाई मैंने किसी की ना सुनी। मेरे दिल में मेरा राम बैठा कह रहा था, कह रहा है तुम चाहे कितने ही रूखे बेमुरव्वत हो, लेकिन मुझ पर ज़रूर रहम करोगे। ये कहकर बलदेव सिंह ने अपने लड़के को इशारा किया। वो बाहर गया और एक बड़ा सा गड्ढा घड़ उठा लाया जिसमें अनवा अक़साम के देहाती सौगातें बंधी हुई थीं। हालांकि मैं बराबर कहे जाता था, कोई ज़रूरत नहीं, कोई ज़रूरत नहीं, मगर उस वक्त भी मुझे ये तस्लीम करने का हौसला ना हुआ कि मैं साहब के पास गया ही नहीं। जो कुछ हुआ ख़ुद ब खुद हुआ। मुफ्त का एहसान छोड़ना तबीयत ने गवारा ना किया। तो यहाँ पे ये अफसाना कंप्लीट हुआ है। अब मिलते हैं नेक्स्ट अफसाने के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।